आप सब लोगों को मेरा नमस्कार, सबको मेरा प्रणाम। मैं अभी कुछ दिन पहले कहीं जा रहा था, हवाई जहाज में बैठा था, मेरे बगल वाली सीट पे एक महिला बैठी थी और उसने बड़े फख्र के साथ, बड़े गर्व के साथ कहा कि सर, आपकी सरकार जो एक्सीलेंस अवार्ड देती है, पिछले साल मेरे स्कूल की तरफ से मैंने वो एक्सीलेंस अवार्ड लिया था। And she was very proud of it. मुझे बहुत अच्छा लगा। ये अवार्ड, excellence awards जो हम स्कूल्स को देते हैं, प्रिंसिपल्स को देते हैं, बच्चों को देते हैं, ये 2015 में हम लोगों ने इंस्टीट्यूट किए थे। उस वक्त ये एक छोटा सा नन्ना सा पौधा था, लेकिन पिछले 6-7 साल के अंदर, 7-8 साल के अंदर ये अब इतने प्रेस्टिजियस अवार्ड्स हो गए हैं कि लोगों को, स्कूल्स को ये अवार्ड मिलना एक तरह से बहुत बड़े तमगे की तरह नज़र आता है। सो इस वर्ष जिन जिन स्कूल्स को, जिन जिन बच्चों को ये अवार्ड्स मिले हैं, उन सबको मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ, तहे दिल से बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ। और मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि आपका स्कूल खूब आगे बढ़े, खूब फले फूले, खूब बच्चों को अच्छी शिक्षा दे। जिन बच्चों को अवार्ड मिला है, आप लोग अपने जीवन में खूब तरक्की करें। अभी जब मैं बच्चों को अवार्ड दे रहा था तो उनके अंदर जो कॉन्फिडेंस नज़र आ रहा था और जो खुशी नज़र आ रही थी, वो देख के बहुत अच्छा लगा। और मैं जिन लोगों को अवार्ड नहीं मिले, मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले सालों के अंदर आपको भी, जिन स्कूल्स को अवार्ड नहीं मिले, आपको भी ज़रूर अवार्ड मिलेंगे। पहले दिल्ली में एक तरह से दो तरह की शिक्षा प्रणाली थी, एक सरकारी स्कूलों की, एक प्राइवेट स्कूलों की। सरकारी स्कूलों में पढ़ाई का स्तर बहुत ख़राब होता था, गरीब से गरीब लोग मजबूरी में अपने बच्चों को भेजते थे। प्राइवेट स्कूलों में पढ़ाई अच्छी होती थी, जिसके पास भी थोड़ा बहुत पैसा था वो वहाँ भेजता था। लेकिन मुझे बड़ी खुशी है कि पिछले 7-8 साल के अंदर शिक्षा के क्षेत्र में दिल्ली में जो प्रयास किए गए, ये जो खाई थी दोनों प्रणालियों के बीच में, अब ये ख़त्म हो गई है। अब दिल्ली के अंदर एक तरह से समान शिक्षा प्रणाली है। प्राइवेट में भी अच्छी शिक्षा है, सरकारी स्कूलों में भी अच्छी शिक्षा है। जो अपने बच्चे को प्राइवेट में भेजना चाहे प्राइवेट में भेजे, जो अपने बच्चे को सरकारी स्कूल में भेजना चाहे सरकारी स्कूल में भेजे। और एक तरह से excellence awards जो है, ये उस दो, दोनों जो शिक्षा प्रणालियों का अब संगम हुआ है, उसका एक बहुत अच्छा वो है। इसमें प्राइवेट स्कूल्स भी पार्टिसिपेट करते हैं, गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स भी पार्टिसिपेट करते हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स भी पार्टिसिपेट, सारे स्कूल्स पार्टिसिपेट करते हैं, सब लोग इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। तो अब दिल्ली के अंदर एक तरह से इंटीग्रेटेड शिक्षा प्रणाली चालू हो गई है। कोई भेदभाव नहीं है, कि भाई ये सरकारी स्कूल, private school, सबके अंदर अच्छी शिक्षा मिलती है। प्राइवेट स्कूलों में भी अच्छा शिक्षा का इंतजाम किया है, सरकारी में भी। अब एमसीडी के अंदर भी मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्दी जितने हमारे लगभग 1800 के करीब एमसीडी स्कूल्स हैं, उनकी हालत भी काफ़ी ख़राब है। मैं उम्मीद करता हूँ कि उसको भी अब जल्द हम ठीक करने का प्रयास चालू करेंगे। तो दिल्ली जो है एक तरह से पूरे देश के अंदर शिक्षा का हब बन जाएगा। और मेरा तो सपना है पूरा देश नहीं, एक दिन ऐसा आएगा जब दुनिया भर से लोग अच्छी शिक्षा प्राप्त करने के लिए दिल्ली आया करेंगे, चाहे अमेरिका हो, चाहे इंग्लैंड हो, चाहे कहीं से भी। Delhi Delhi should become the centre of education for the whole of the world. पूरी दुनिया के लिए शिक्षा का केंद्र हम लोग बनाएंगे। तो आप सब लोगों को, इसमें सबने पार्टिसिपेट किया है, प्राइवेट स्कूल्स ने भी पार्टी इसको ठीक करने के लिए, पूरे दिल्ली के शिक्षा व्यवस्था को ठीक करने के लिए आज हम जो जहां पहुंचे हैं, इसमें सबने पार्टिसिपेट किया है, खासकर टीचर्स ने, टीचर्स ने, प्रिंसिपल्स ने बहुत मेहनत की है, पेरेंट्स ने बहुत पार्टिसिपेट किया है। Without the participation of parents हम कुछ नहीं कर पाते। तरह तरह के हम लोगों ने कार्यक्रम चलाए जिसके अंदर पेरेंट्स ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, स्पेशली जो पेरेंट टीचर मीटिंग्स होती हैं, कई शुरू शुरू की, अब तो खैर सबको आदत पड़ गई। मेरे को याद है जब शुरू शुरू में पहली दूसरी पेरेंट टीचर मीटिंग हुई थी, कोई मजदूर, कोई रिक्शे वाला, कोई गरीब आदमी, उन्होंने कभी स्कूल की तरफ झांक के नहीं देखा था। उन्हें विश्वास नहीं होता था कि स्कूल के अंदर उनको बुलाया गया, उनको इज्जत दी गई, टीचर उनसे बात कर रही है, उनके बच्चे के भविष्य के बारे में बात कर रही है, उसकी पढ़ाई के बारे में। It was just a culture shock for them, it was huge shock for them. तो वो वहां से शुरुआत हुई। बट पेरेंट्स ने जब पार्टिसिपेट करना चालू किया अपने अपने बच्चों की एजुकेशन के अंदर, जब घर जाता है बच्चा उससे पूछते हैं, इन सब चीज़ों ने पूरी शिक्षा प्रणाली को एक वो दिया है। अभी भी बहुत आगे जाना बाकी है, हम काफ़ी हमने अचीव किया अभी तक, लेकिन अभी और भी बहुत कुछ अचीव करना हमको बाकी है। लेकिन उम्मीद है कि जिस रास्ते पे हम चले हैं वो रास्ता सही है। अभी तक जो नतीजे आए वो नतीजे अच्छे हैं, तो ऊपर वाले ने चाहा तो हम ज़रूर अपनी मिशन में कामयाब होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच.